सुल्तानपुर एंकाउंटर का मामला जिसमें विपक्ष की तरफ से संगीन आरोप लगाए गए हैं अखिलेश यादव ने सवाल उठा दिये यूपी सरकार पर सुल्तानपुर में नकली एंकाउंटर हुआ है डकैती में शामिल लोगों का सतापक्ष से संबंद रहा पहले मुख्य आरोपी से पहले संपर्क कर सरेंडर करवाया गया जानबूच कर और सुल्तानपुर के आरोपी की जाती देख कर फिर उसकी जान ले ली ये आरोप लगाया है बहुत संसनिक है जारोप है अखिलेश यादव का और कहा है जो एंकाउंटर हुआ वो फेक एंकाउंटर है नकली एंकाउंटर बताया जा रहा है सुल्तानपूर का जो एंकाउंटर हुआ उसे नकली बताया अखिलेश यादव ने सवाल उठाए हैं सोशल मीडिया पर भी एक्स पोस्ट के जरीए भी सवाल उठाए गए हैं उन्होंने ये इल्जाम लगाया कि डकैती में शामिल जो लोग हैं उनका रिष्टा उनका संबंद सत्तापक से रहा है और इसलिए पहले मुख्यारोपी से संपर करके सरेंडर करवाया गया और फिर जान ले ली गई